Hello and welcome to the studio traders. Indigo को आज हमने शॉर्टलिस्ट कर रखा था ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए एंड इंडिगो में ही हमने अपनी पोजीशंस क्रिएट की थी। पोजीशंस क्रिएट करने का जो टाइम था मॉर्निंग में हमने दस बजकर पाँच मिनट के बाद अपनी पोजीशंस लगाई थी एंड लगभग पंद्रह बीस मिनट के बाद अपना स्टॉप लॉस हमने इसके अंदर अपना सेट कर दिया था। जैसे यहाँ पर आप देखें पोजीशन बुक, ओके, इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है two thousand nine hundred twenty nine rupees sixty five पैसे का चल रहा है, बिकॉज मॉर्निंग से ही इंडिगो पूरी तरह से साइड पे है, कोई बड़ा मूवमेंट नहीं है। ये बार बार हमारे एंट्री पॉइंट पर जा रहा है, फिर नीचे गिर रहा है, फिर अप साइड की तरफ चला जा रहा है, फिर नीचे की दिशा में आ रहा है, बट कोई बड़ा मूवमेंट नहीं दिख रहा है। जैसे ऑर्डर बुक आप देखो तो कुल जो क्वांटिटीज़ है हमारी यहाँ पर 270 क्वांटिटीज़ के साथ ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था। स्टॉप लॉस यहाँ पर देखिए two six double five point nine zero का स्टॉप लॉस था। लगभग दस बजकर तीस मिनट पर हमने अपना ये एस एल यहाँ पर सेट किया था और एंट्री जो ली थी दस बजकर सात मिनट, दस आठ पर करीब अपनी एंट्री ली थी, तो two six four six point five zero पर अपनी एंट्री थी। हालांकि अभी दो कैंडल्स में कुछ मूवमेंट्स दिख रहा है, कुछ स्पार्कनेस आ रही है, बट कोई बड़ी मूवमेंट नहीं है। दो हज़ार आठ सौ का कुछ का चल रहा है, बट कुछ सेंस नहीं बनता क्योंकि अब ज़्यादा समय बचा नहीं है। इंडिगो में मॉर्निंग की रीडिंग के अकॉर्डिंग इसके अंदर आज एक रेड कैंडल फॉर्म होनी थी एंड यहाँ पर देखिए क्लोजिंग इंडिगो के अंदर बहुत ज़्यादा चांस है कि एक रेड कैंडल में ही इंडिगो आज क्लोज होगा और डे टाइम फ्रेम पर हमें एक रेड कैंडल दिखाई पड़ेगी।
हाँ, यहाँ।
अब जब हम लोग ये देख लेते हैं कि एक रेड कैंडल फॉर्म हो सकती है या फिर ग्रीन कैंडल फॉर्म हो सकती है, तो हमें ये डिसाइड करने में प्रॉब्लम नहीं होती है कि हमें बाइंग करनी है या फिर सेलिंग करनी है। अब अगर बाइंग करनी तो उसके सेटअप्स क्या होंगे और सेलिंग करनी है उसके सेटअप्स क्या होंगे, इसी के ऊपर हम लोग आज का डिस्कशन करेंगे। और एक जो बिग प्लेयर का कॉन्सेप्ट होता है ना, एफ I I's बोलिए आप, डी I I's बोलिए, जो बड़ा पैसा डालता है मार्केट के अंदर, वो स्मार्ट मनी होता है। तो वो बिग प्लेयर किस तरह से हम लोगों का पैसा, क्योंकि अलग से तो कोई पैसा आ नहीं रहा, हमारा पैसा आपका, आपका पैसा मेरे पास, यही सारा गेम चलता है। तो ये जो बिग प्लेयर का कॉन्सेप्ट होता है वो किस तरह से, क्योंकि हम लोग दावा नहीं कर सकते कि वो सब कुछ इसी तरह से कर रहा है, ना ही हम ये दावा कर सकते हैं कि अगर हमने वीडियो के वीडियो में आपको बताया कि बिग प्लेयर गेम कैसे करता है, तो ज़रूरी नहीं कि वो ऐसे ही करता हो, लेकिन ज़्यादातर जो गेम चलता है वो ऐसे ही चलता है। एक तरीका जो ये बिग प्लेयर हमेशा यूज़ करता है वो होता है ट्रैप करने का। वो ये नहीं देखेगा कि ट्रायंगल यहाँ पर बन रहा है, यहाँ पर बहुत अच्छा सपोर्ट बन रहा है, यहाँ पर ओ आई है बहुत अच्छी है, यहाँ पर मतलब जिस टेक्निक्स का जिन जिस तरह से हम लोग एक छोटा प्लेयर ट्रेड एग्जीक्यूट करता है ना, एक जो रिटेल ट्रेडर होता है वो एग्जीक्यूशन करता है, बिग प्लेयर हमेशा आपको ट्रैप करने की कोशिश करता है और जहाँ पर वो आपके ऊपर भारी पड़ा वहीं पर वो जीत अपनी लेकर के चला जाता है। ज़्यादातर बार वो हमें और आपको ट्रैप करके अपना प्रॉफिट बना करके लेके चला जाएगा। अब हमें ये देखना होगा कि जब हम लोग ये बात कर रहे हैं कि बिग प्लेयर गेम कैसे करता है, इसको समझें कैसे। हाँ, बिग प्लेयर से हम लोग हमेशा नहीं जीत सकते, लेकिन अपने जीतने की प्रोबेबिलिटीज़ बढ़ा सकते हैं, प्रॉफिटेबल होने की प्रोबेबिलिटीज़ को इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो फिर हमें ये भी समझना होगा कि वो गेम करता कैसे, हम लोग कहाँ पर कमज़ोर पड़ते हैं, कहाँ पर हम लोग जल्दी डिसीजन लेते हैं। अब मान लीजिए कोई एक सेटअप है अपने पास, वो सपोर्ट ये देखिए, अब जैसे ये है, ये सपोर्ट तो सभी लोग देख रहे होंगे ना, ये टूट रहा है, तो यहाँ पर तो कोई भी आकर के अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर देगा। अब मान लीजिए यहाँ से प्राइस आपका सपोर्ट लेकर के अपसाइड की तरफ जा रहा है, ये सभी लोग देख रहे हैं। जैसे ही प्राइस नीचे, नीचे की दिशा में आया, यहाँ पर अपने शॉर्ट सेलिंग की और आप ही की तरह हमारी तरह यहाँ पर काफ़ी लोगों ने शॉर्ट सेलिंग की। बट बिग प्लेयर क्या करेगा ना, यहीं पर बड़ी क्वांटिटीज़ में ऑर्डर्स ब्लॉक कर देगा, यहाँ पर बाइंग के ऑर्डर्स लगा देगा और यहीं से फिर प्राइस आपका अपसाइड की तरफ चला जाएगा। ये होता है ट्रैप करना, मतलब सभी को ये दिख रहा है यहाँ पर सपोर्ट्स बन रहे हैं, सपोर्ट्स फॉर्म हो रहे हैं, जैसे सपोर्ट टूटेगा सभी लोग यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग करेंगे। बिड एंड आस्क प्राइस में आप लोग देखोगे कि क्वांटिटीज़ भी वहाँ पर शो होती हैं। वॉल्यूम्स तो बहुत बार, हर बार वॉल्यूम शो कर देती हैं, क्योंकि वॉल्यूम से कोई नहीं बच सकता। क्वांटिटीज चाहे जितनी भी लोग वॉल्यूम्स आपको बता ही देंगे, इसीलिए वॉल्यूम्स पर सबसे ज़्यादा हम लोग भरोसा कर सकते हैं। कोई भी इंडिकेटर वॉल्यूम्स के लेवल पर आ ही नहीं सकता। वॉल्यूम्स जितनी अच्छी तरह से हम इंडिकेट करेंगे कोई दूसरा इंडिकेटर नहीं कर सकता, कोई इंडिकेटर नहीं कर सकता। यहाँ पर सबसे बड़ी जो होती है, उनके पास जो पावर होती है वो हमें और आपको ट्रैप करने की होती है। अगर हम लोग ये पता लगा लें, पता लगा लें इन द सेंस कि हम लोग ये ट्रैप होने से बच जाए। अगर हम लोग ये चीज़ देख लें कि हम लोग गलतियाँ कहाँ पर करते हैं, गलती का मतलब कि जो चीज़ सभी देख रहे हैं वही हम भी देख रहे हैं, तो इसका मतलब कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, वहाँ पर कुछ आपकी यूनिकनेस होनी चाहिए। अब यहाँ पर जैसे आज के ही सेशन में आप देख लो कि इंडिगो के अंदर एक गैप अप हो गया और प्राइस पिछले कई दिनों से gap up gap up gap up gap up कर रहा है, करीब तीन दिन हो, हो, हो चुके हैं लगातार, और प्राइस आपका लगातार अप साइड की तरफ जा रहा है और एक के बाद एक ग्रीन कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं। आज भी प्राइस ने क्या किया है, एक गैप अप दिखा दिया हम लोगों को, बट इस गैप अप के बाद मॉर्निंग से प्राइस ने एक भी रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं किया है। उसने मॉर्निंग में दो कैंडल्स बनाई है हायर हाइस की और तब से प्राइस आपका नीचे की दिशा में ही है। आपने देखा होगा कि जो ट्रेड भी एग्जीक्यूट किया अपना, अभी तो देखिए चार हज़ार के करीब चल रहा है। ऑर्डर बुक में आप जाओगे तो दस बजकर कितना है, दस सात पर हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया। हम इससे पहले क्या कर रहे थे, मार्केट तो नौ पंद्रह पर स्टार्ट हो गए ना, हम इंडिगो को सिलेक्ट भी करके बैठे हुए, तो दस बजकर सात मिनट ही क्यों, हमने दस बजकर सात मिनट से पहले ट्रेड एग्जीक्यूट क्यों नहीं कर दिया, क्योंकि उसके पहले की अब प्राइस एक्शंस चल रहे हैं, रीडिंग्स चल रही हैं, है ना। एक गैप अप हो जाने के बाद में अगर प्राइस वहाँ पर रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं कर रहा है, सस्टेन हो रहा है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं। और इसके साथ ही साथ हमने आपको एक सेटअप बताया था जिसमें वॉल्यूम्स हमारी लोज फॉर्म करती हैं, फॉलिंग रोज पैटर्न्स हमने आपको बताए, इस तरह की तीन वॉल्यूम्स होती हैं और इसी तरह की दो वॉल्यूम्स होते हैं, उसके ऊपर काम कैसे करना होता है, ये ऑलरेडी ये सारी चीज़ें हम आपको बता चुके हैं। इसके बाद में जब हम लोग प्राइस को पढ़ रहे हैं और वॉल्यूम्स को भी हम रीड कर रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि नेक्स्ट डे हमें रेड कैंडल ही फॉर्म होते हुए दिख सकती है। जैसे कि सिंपल सा सेटअप बहुत शॉर्ट में अगर हम आपको बताएं तो यहाँ पर बन रही है वॉल्यूम, जब आपको एक ही कलर की दो लोज फॉर्म करते हुए मार्केट दिखाई देती, एक और दो, दो वॉल्यूम बनी कलर सेम है, बट जो सेकंड वाली वॉल्यूम है फर्स्ट वाली वॉल्यूम से कम है, तो जो थर्ड वॉल्यूम बनेगी प्रोबेबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं कि वो अपोजिट कैंडल की बन जाए। या तो अगर हमारी दो कैंडल्स पॉजिटिव हैं तो थर्ड कैंडल मेरी निगेटिव बन सकती है, और या फिर अगर हमारी दोनों कैंडल निगेटिव हैं तो थर्ड कैंडल मेरी पॉजिटिव बन सकती है। इसी तरह का हमारा फॉलिंग रोज होता है और ये डिक्रीजिंग रोज होते हैं। तो इन दोनों कॉन्सेप्ट्स को ऑलरेडी बहुत अच्छी तरह से हम समझा चुके हैं आपको बीसों ट्रेड हम एग्जीक्यूट करके आपको इस सिस्टम पर दिखा चुके हैं। ओके, सो अब हमें इसके अंदर चाहिए थी एक रेड कैंडल। हमें मालूम है कि हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है और बाइंग तो नहीं ही करनी। अब हमें ये देखना है कि कहाँ पर सबसे ज़्यादा चांसेस हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करके प्रॉफिट में आने के। सो यहाँ पर हमने क्या किया ना, अपने प्लेसेस डिफाइन किए, प्लेस फाइंड किए एंड यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। सबसे मेन चीज़ जो अभी हमने आपको बताई, जो आज की वीडियो में हम लोग एक काम करेंगे, एक चीज़ जो देखेंगे वो होगा ट्रैप, ट्रैपिंग सिस्टम। एक जो बिग प्लेयर का गेम होता है वो कैसे चलता है मार्केट में। इससे पहले हम लोग एक काम करते हैं कि यहाँ से एग्जिट करते हैं क्योंकि अभी टाइम काफ़ी हो चुका है, तो एग्जिट ही कर देते हैं सीधे। इसको cancel, stop loss order cancel, position book. ठीक ठाक हो गया, तीन कैंडल्स में अच्छा प्रॉफिट बन गया अपने पास। वरना देखिए ना पूरे दिन मार्केट साइड में रही है और यहाँ से चार कैंडल्स में ठीक ठाक प्रॉफिट हमें दिखे। तो टू सिक्स टू फाइव पर अपना बुक कर लेंगे हम लोग, टू सिक्स टू फाइव। और भी नीचे जा रही है मार्केट, बहुत ज़्यादा नहीं जाएगी, रिवर्सल बन रहे हैं यहाँ पर, रिवर्स हो जाएगी, इस एक जगह से रिवर्स हो जाएगी। अगर यहाँ तक आए तो यहाँ से रिवर्स हो जाएगी। Two six two four point five zero, two six two four, two six two four point two zero लीजिए, सारी क्वांटिटीज़ निकल रही हैं धीरे धीरे। वन सेवेंटी टू फिर भी बची हैं अपने पास। नाइन्टी एट क्वांटिटीज़ निकली हैं, पार्शियली एग्जीक्यूटेड है प्राइस और पोजीशन बुक। वन सेवेंटी टू क्वांटिटीज़ बची, लीजिए स्टार्ट हो गई निकलना। ज़ीरो, परफेक्ट, सारी क्वांटिटीज़ निकल गई। Six thousand seven hundred, six thousand seventy five rupees complete, order complete हो गया। Two six two four point three zero. हम लोग अब पूरी तरह से अपनी ट्रेड से बाहर हैं, लगभग पहुंचने ही वाला ही है हमारे प्राइस तक, लेकिन सिक्स थाउजेंड के साथ हम लोग अब स्क्वायर ऑफ मोड में हैं, कि कोई भी पोजीशन अपनी एक्टिव नहीं है। तो अब हम लोग एक डिटेल डिस्कशन करते हैं कि ये जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया है लोअर टाइम फ्रेम पर, क्योंकि हायर टाइम फ्रेम पर जब आप देखोगे तो इंडिगो का पास्ट में कोई भी डाटा नहीं, क्योंकि ये अपने लाइफ टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पर जो हमें देखना था लोअर टाइम फ्रेम की ही सारी रीडिंग्स थी, और इन लोअर टाइम फ्रेम की रीडिंग से भी ज़्यादा हम लोग देखेंगे किस तरह से हम लोग ट्रैप होने से बच सकते हैं और किस किस तरह से हम लोग ट्रैप होते हैं, क्योंकि ट्रैप से हम लोग तभी बचेंगे ना जब हम इस चीज़ को देखें कि कहाँ पर हम लोग गलतियाँ करते हैं, कहाँ पर हम लोग जल्दी डिसीजन लेने के चक्कर में गलत डिसीजंस लेते हैं। अगर इस पॉइंट पर आकर के हम लोगों की कन्फ्यूजन्स दूर हो गई, ये चीज़ अगर हमें समझ में आ गई तो बहुत बार ऐसा होगा कि फिर हम लोग बच सकते हैं इन सारी चीज़ों से। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कॉमेंट कीजिएगा, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हुए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड टेलीग्राम लिंक का डिस्क्रिप्शन एंड TELEGRAM CHANNEL का एंड TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। कई बार ऐसा होता है कि यूट्यूब पर हम इतना एक्टिव नहीं रह पाते हैं, बट टेलीग्राम के थ्रू जितनी भी होती है वो अपडेट्स हम प्रोवाइड करते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। कैंडलस्टिक्स पर मूव करने से पहले ड्राइंग एंड ग्राफ के थ्रू हम कुछ एक चीज़ें आपको बताएंगे। देखिए, कुछ प्राइस एक्शंस होते हैं जो कि बहुत ईजी होते हैं, बहुत ईजी हमारे लिए नहीं, ये बिग प्लेयर्स के लिए बहुत आसान टारगेट होता है। अभी हमने एक शब्द का यूज़ किया था कि जो सबको दिख रहा है मार्केट के अंदर, जो चीज़ सबको दिख रही है अगर वही आपको दिख रही है तो मतलब गड़बड़ है। यहाँ पर हमें कुछ सावधान हो जाना चाहिए और यही एक रास्ता है। इस एक लाइन को आप जहाँ भी चाहो वहीं यूज़ करो, जहाँ भी चाहो। जो चीज़ देख लो जो बहुत आसानी से, जो बहुत ईजिली आपको दिख रही है, मतलब कि वहीं पर ट्रैप हो सकता है। जैसे कि एक प्राइस एक्शन है support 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 support, clear ना। अब यहाँ पर क्या होगा, टेक्निकली आप डबल टॉप ट्रिपल टॉप ये सब पढ़ते होगे ना कि यहाँ पर देखिए डबल टॉप बन गया, यहाँ पर ट्रिपल टॉप बन गया। हाँ, ये यूज़ होता है, लेकिन इनकी अपनी कंडीशंस होती हैं। लास्ट वीडियो में भी हमने यही बात बोली थी। अब यहाँ पर जब सभी लोग देख रहे हैं कि प्राइस बहुत अच्छी तरह से सपोर्ट ले रहा है, सपोर्ट ले रहा है, सपोर्ट ले रहा है। अब ये सपोर्ट जैसे ही ब्रेक होंगे, हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं ना, शॉर्ट कर, प्राइस थोड़ा सा नीचे जाएगा, बट जैसे ही प्राइस की मूवमेंट डाउन साइड की तरफ आई, यहाँ पर जितने भी ऑर्डर्स होते हैं ना, ये ब्लॉक कर लिए जाते हैं ह्यूज क्वांटिटीज़ लगा करके। हमें थोड़ी देर तो बहुत अच्छा प्रॉफिट दिखेगा, इसके बाद में मार्केट सीधे अप ट्रेंड, ये पूरा अप साइड की तरफ जाएगी और आपके जितने भी रेजिस्टेंस हैं ना, इसको बहुत बुरी तरह से ब्रेक करते हुए जाती है। क्योंकि यहाँ पर इन्होंने बहुत सारी लिक्विडिटी उठा ली है, बहुत सारी लिक्विडिटी उठा, हम लोग बहुत आसानी से ट्रैप हो जाते हैं यहाँ पर। अगर आंखें खुली रख करके काम नहीं करेंगे ना, या फिर कई बार ऐसा होता है कि हम आपसे बोलते हैं आज जो भी ट्रेड आपने एग्जीक्यूट किया ना उसका जर्नल बनाओ, भले ही आपने प्रॉफिट में निकाला है, आपने लॉस में निकाला है, लॉस में अगर कोई ट्रेड गया ना तो लिखो क्या गलतियां की हैं। मार्केट क्लोज हो जाने के बाद तो बहुत आसान होता है ना, अगर ये मिस्टेक नहीं होती तो शायद रिजल्ट्स कुछ दूसरे हो सकते थे। उन मिस्टेक्स को लिख लो, लिखने से क्या होगा ना, नेक्स्ट डे हम लोग चार्ट्स के ऊपर वो मिस्टेक नहीं करेंगे। अब हमें ये ट्रैप्स समझ में आ रहे हैं कि जैसे ही प्राइस आपका सपोर्ट तोड़े वैसे ही शॉर्ट नहीं करता। अब इसका मतलब क्या है, अगर हम लोग यहाँ पर शॉर्ट ना करें तो क्या जैसे ही प्राइस हमारा नीचे की, नीचे की तरफ आया तो क्या हम यहाँ से बाइंग करनी स्टार्ट कर दें? होगा ना, मन में तो आएगा ना कि अगर ऐसा ही होता है कि प्राइस ने यहाँ पर सपोर्ट्स लिए, सपोर्ट के बाद में प्राइस हमारा नीचे जाता है, बट यहाँ से ये अप साइड की तरफ चला जाएगा, तो क्या करें? प्राइस जैसे ही कोई सपोर्ट तोड़े तो क्या हम लोग वहाँ से बाइंग कर लें? ये नहीं करना है। जैसे ही प्राइस आपका कोई भी सपोर्ट फॉर्म करे और उस सपोर्ट का ब्रेकआउट हो, यहाँ पर आप रुक जाओ। ज़रूरी नहीं है मार्केट यहाँ से आपकी अपसाइड की तरफ ही चली जाएगी। अगर आपका व्यू किसी स्टॉक को लेकर के शॉर्ट की तरफ है, आपको लग रहा है, अब जैसे इंडिगो है, इंडिगो में मेरा व्यू था शॉर्ट का, शॉर्ट का व्यू होने का मतलब यह है कि अब हम पूरे दिन उसके अंदर बाइंग नहीं करेंगे।
बाइंग आएगी भी तो हम नहीं करें, क्योंकि इंडिगो को आज के दिन हम शॉर्ट सेलिंग के लिए ही देख रहे हैं। अब इंडिगो में सपोर्ट्स बन रहे हैं, सपोर्ट टूट रहे हैं, तो हम सीधे सब शॉर्ट नहीं कर देंगे। हम यहाँ पर अपने कुछ कंफर्मेशंस का वेट करेंगे। ये कंफर्मेशंस कौन से हो सकते हैं? आप वॉल्यूम और प्राइस को मिक्स कर सकते हो, उनको मर्ज कर सकते हो, यहाँ पर लोअर टाइम फ्रेम के कुछ फॉर्मेशंस देख सकते हो, ग्रुप ऑफ कैंडल्स देख सकते हो, दो तीन चार ग्रुप की कैंडल्स देख सकते हो। अब जैसे यहाँ पर ये सपोर्ट फॉर्म हो गया ना, ये सपोर्ट सपोर्ट प्राइस जैसे निकला तुरंत शॉर्ट नहीं करना है, रुक जाओ, प्राइस क्या कर रहा है, सस्टेन हो रहा है, ठीक है, सपोर्ट्स लिए जा रहे हैं। अब यहाँ पर आप क्या करो ना, जैसे ये सपोर्ट टूटे आप यहाँ से शॉर्ट सेलिंग करो, क्योंकि आपको जो प्री डिफाइंड एरिया है वो ये है, तो इस एरिया के नीचे आपको शॉर्ट सेलिंग करनी है और आपको कंफर्मेशन। हम थोड़ा सा हो सकता है स्लो बोलते हुए आपको दिखाई पड़े, अपने हिसाब से हम सही ही बोलते हैं। अगर आपको लग रहा है कि हम बहुत स्लो बोल रहे हैं तो आप यूट्यूब एक फैसिलिटी देता है ना स्पीड बढ़ाने की, तो आप उसको 1.25 या 1.5 पर करके अपने हिसाब से देख सकते हो, क्योंकि हम तो ऐसे ही बोलते हैं। और बहुत बार ऐसा होता है कि हम कई बार आपको कुछ शब्द बार बार रिपीट करते हुए दिखाई पड़ जाएँ। अब जैसे यहीं पर है, हमने एक बार आपको ये चीज़ बता दी, अब हम दूसरी बार बता रहे हैं, तो दो बार या तीन बार बताने का ये मतलब नहीं कि हम वीडियो की लेंथ को ज़बरदस्ती लंबा करते चले जा रहे हैं या फिर देखो देखो, नहीं। कोई भी चीज़ अगर हम समझा रहे हैं ना, वो छोटी सी भी चीज़ है, उसको जितना अच्छी तरह से आप समझ जाओ उतना ही अच्छा है। भले ही पाँच मिनट का अगर आप वीडियो देख रहे हो वो दो मिनट बड़ा हो जाए, वो सात मिनट का वीडियो हो जाए, लेकिन अगर वही पाँच मिनट की चीज़ हम सात मिनट में बना रहे हैं और वो अच्छी तरह से समझ में आ जा रही है तो ये वर्थ है अपने लिए, है ना, तब इसका फ़ायदा है। और अब हम पाँच मिनट की कोई चीज़ बना रहे हैं और पाँच मिनट पूरा वीडियो देखने के बाद में आपको वो समझ में समझ में ना आए या फिर हम सेटिस्फाई ना हो, हो सकता है पाँच मिनट की वीडियो आप आप देख लो आपको समझ में आ जाए, लेकिन हम सेटिस्फाई नहीं क्योंकि हम उसको और भी अच्छी तरह से प्रेजेंट कर सकते थे और भी अच्छी तरह से दिखा सकते थे। तो हो सकता है वही पाँच मिनट की वीडियो आपकी सात या आठ मिनट की हो जाए। तो जब तक हम भी अगर सेटिस्फाई अपने अंदर से नहीं, क्योंकि लेकिन ये काफ़ी लंबा वीडियो होता है, इसमें से बहुत सारी चीज़ें हम कट करते हैं, कट करके निकालते हैं, ये वेस्ट है, नहीं ये काम की नहीं है, इतनी चीज़ पहुँचनी चाहिए तो वही पहुँच रही। तो मेन चीज़ क्या है जो हम समझाना चाह रहे हैं, अगर आपको लग रहा है कि हम बहुत धीमे बोल रहे हैं तो आप उसकी स्पीड बढ़ा सकते हो। और ऐसा भी होता है कि हम एक चीज़ को दो बार या तीन बार समझाते हैं, तो उसके पीछे का बस हमारा एक ही मोटिव है, एक ही रीज़न है कि कोई भी चीज़, छोटी सी भी चीज़ है तो उसको जितना अच्छे से हो आप समझ लो, जिससे कि हमारा जो समय है ना वो वेस्ट ना हो। और आप अगर कोई चीज़ देखो या वीडियो मेरा देख भी रहे हो ना तो आपको वो वर्थ हो, वो आपको फ़ायदा पहुँचाए। ऐसा लग गया तो वेस्ट हो गया, क्या ही समझा के चले गए, कुछ तो फ़ायदा हुआ नहीं। यहाँ पर तो ये तो फॉर्मेशंस हो गए, है ना, प्राइस थोड़ी देर ठहरा है और जैसे ही ब्रेकआउट्स हुए हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। इसके अलावा अभी हमने कुछ ग्रुप ऑफ कैंडल्स के बारे में बातें की थी। ग्रुप ऑफ कैंडल्स जैसे हम लोग अपने ट्रेड एग्जीक्यूट करें उसके अपनी फिक्स्ड फॉर्मेशंस होती हैं, हम उन्हीं फॉर्मेशंस का यूज़ करते हैं। बट अगर बिगिनर लेवल पर आप हो तो आप क्या करो ना, जैसे ही किसी सपोर्ट का ब्रेकआउट हो रहा है यहाँ पर आप कोई एक मदर कैंडल ले लो। मदर कैंडल नहीं लेनी है, कोई एक पिन बार ले लो।
पिन बार के अलावा बहुत सारी बेरिश फॉर्मेशंस हैं, आप देखने जाओगे तो आपको इंटरनेट पर बहुत सारी बेरिश फॉर्मेशंस मिल जाएंगी। इस जगह पर आप बेरिश फॉर्मेशंस फाइंड करो और जैसे ही उस बेरिश फॉर्मेशन का लो ब्रेक हो रहा है आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो, आप देखना आपकी एक्यूरेसी बढ़ जाएगी। झट से ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे तो जो बिग प्लेयर होगा ना, आपकी इसी कमजोरी का फ़ायदा उठा करके वो आपसे प्रॉफिट बना करके निकल जाएगा। आपको लगेगा कि अरे हम तो इतनी मेहनत कर रहे हैं, प्रॉफिट तो हो ही नहीं रहा हमको। अब दूसरी चीज़, ब्रेकआउट हुआ, वापस से प्राइस आपका आपकी रेंज के अंदर चला गया, क्योंकि इससे पहले भी जो हमने सेटअप बताया वो तो ये था कि जो स्टॉक के अंदर आपने जो अपना व्यू बना लिया शॉर्ट का है तो वहाँ पर हम लोग शॉर्ट कैसे करेंगे। आपको बाइंग करनी है, बाइंग करने से पहले प्राइस ने आपके लेवल्स को ब्रेक कर दिया, आपके सपोर्ट को ब्रेक कर दिया। अब हमें बाइंग करनी है तो हम कैसे करेंगे? क्या यहाँ से ब्रेकआउट हुआ हम बाइंग कर लें, या इस एक जगह पर ही प्राइस हमारा है हम यहाँ से बाइंग कर लेंगे? नहीं, जो आपके प्री डिफाइंड एरिया पर प्राइस ने फॉर्मेशंस फॉर्म की हैं, इस चीज़ को समझिएगा, आपके प्री डिफाइंड एरिया पर प्राइस ने जो भी फॉर्मेशंस फॉर्म की हैं, जो स्विंग्स लगाए हैं, आप उन स्विंग्स के ऊपर प्राइस के निकलने का वेट करते हो हमेशा। और यही एक सही तरीका होता है कि प्राइस वापस अपनी रेंज के अंदर आया है यहाँ से, और जैसे ही आपके लेवल को ये ब्रेक करेगा अपसाइड की तरफ से, सो रिट्रेसमेंट पर आप अपने ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो। ये एक बहुत सिंपल सी टेक्निक होती है कि जब आप एक फेक ब्रेकआउट से बचते हो। बाकी इसके अलावा कई सारे हैं, मॉर्निंग में गैप अप हो जाए, मॉर्निंग में गैप डाउन हो जाए। एक मिथ है कि मॉर्निंग में गैप अप हो गया प्राइस आपका अपसाइड चला जाएगा, गैप डाउन हो गया प्राइस आपका नीचे की दिशा में गिर जाएगा। लेकिन कई बार आप देखोगे कि प्राइस ने गैप अप किया और प्राइस नीचे गिर गया, प्राइस ने गैप डाउन किया प्राइस तो ऊपर की दिशा में चला गया। अभी इस चीज़ को भी समझेंगे, लेकिन अभी हमने जो दो तीन पॉइंट्स बताए ना, इसको चार्ट्स पर देखना चल के, क्योंकि तो ड्राइंग्स थी ना, अभी चार्ट से इसको समझिएगा। देखिए जैसे यहाँ पर हमने चार्ट ओपन कर रखा है आपका इंडिगो का, ये ऑलरेडी हमने पहले से फाइंड करके रखा हुआ है। जैसे कि ये आपका सपोर्ट हो गया, आप पहले से भी ले लो। अब यहाँ पर देखिए प्राइस ने क्या किया ना, सपोर्ट्स लिए, कितनी अच्छी तरह से सपोर्ट्स लिए। एक गैप अप हुआ, गैप अप के बाद में प्राइस ने सपोर्ट्स लिए एंड जैसे ही लो टूटा मार्केट सीधे नीचे, एक बड़ा मूव आपको देखने को मिलता है। अब इसके साथ ही साथ आप यहाँ पर आ जाओ, इस एक जगह पर आओ, देखिए अगले दिन भी मार्केट उसी जगह से देखिए नीचे की तरफ आई है। इस लेवल को आप डिलीट कर दो। नेक्स्ट डे क्या हुआ है, यहाँ पर देखिए एक स्विंग लगा, एक सपोर्ट लगा। अब हम क्या करेंगे ना कि जैसे ही ये सपोर्ट टूट रहा है, जैसे ही सपोर्ट टूटा हमने यहाँ से शॉर्ट कर दिया, बट मार्केट ने क्या किया, एक सिंगल कैंडल बनाई, वापस से प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया। तो यहाँ पर हमने जो चीज़ आपको बताई है कि अगर हाँ आपको शॉर्ट करना है तो आप क्या करोगे ना, इस एक जगह पर किसी भी बेरिश फॉर्मेशंस के फॉर्म होने का वेट करो, ग्रुप ऑफ कैंडल्स हो गई, जो भी आपका एंट्री के कंफर्मेशन यहाँ पर लो, या फिर प्राइस को सस्टेन होने का वेट करो, प्राइस यहाँ पर आपका सस्टेन हो रहा है, या फिर यहाँ पर जैसे प्राइस ने सपोर्ट लिया, अभी सपोर्ट के बाद में वन टू थ्री फोर और यहाँ पर देखिए मार्केट वापस आ गई और ये कुछ स्विंग्स लग गए आपके, ये वाले आप ले लो या फिर ये वाले ले लो।
आपको जो एंट्री लेनी है वो इस जगह से नहीं लेनी है, क्योंकि ये काफ़ी डेंजर होगा। बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस आपको चाहिए होगा इस एक जगह से ट्रेड ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए जहाँ पर ऑलरेडी प्राइस ट्रैप कर चुका है या जहाँ पर प्रोबेबिलिटीज़ ज़्यादा हैं ट्रैप करने की। सिंपल आप क्या करोगे, जो सबसे लेटेस्ट स्विंग होगा यहाँ पर या फिर इस एक जगह पर, यहाँ पर आपको ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने होते हैं। अब यहाँ भी देखिए एक चीज़, प्राइस ने ब्रेकआउट किया, ऑलरेडी यहाँ पर ब्रेकआउट्स फेल हुए हैं, अप साइड का मूवमेंट डाउन, ये देख रहे हैं ना। अब यहाँ पर आपको लेने होंगे अपने कंफर्मेशंस। किसी भी एक कैंडल के ब्रेकआउट का वेट करो और यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करो, आप देखना आपको मूवमेंट्स मिलेंगे और वो मूवमेंट्स होंगे जो देख करके फिर आपको मज़ा आ जाएगा। आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो, आपकी एक्यूरेसी इंक्रीज हो जाएगी। लेकिन ये ऐसा ही नहीं है कि बस मन हुआ कर दिया हमने, दो लॉट तीन लॉट मार दिए और बस थोड़ा सा प्रॉफिट लेकर के निकले। अगर उस मेंटेलिटी के साथ आप काम करोगे तो ये सारी चीज़ें आपसे कोसों दूर रहेंगी, आप यहाँ पहुँच ही नहीं पाओगे क्योंकि इस दिशा में आप सोच ही नहीं रहे हो। आप बातें दिन भर करते हो प्राइस एक्शन की, आप बातें दिन भर कर रहे हो स्मार्ट मनी की, लॉजिक्स की बातें कर रहे हो, लेकिन ये सारी बातें पता है कब हो रही हैं? मार्केट स्टार्ट होने से पहले और मार्केट क्लोज होने के बाद। लाइव मार्केट में तो आप बस ऐसी तैसी कर रहे हो, लाइव मार्केट में आप दो लॉट, अरे लॉस हो गया, चलो ठीक है अब की बार हम चार कर देते हैं, चार लॉट फिर से लॉस हो गया, आठ कर देते हैं, हाँ लॉस थोड़ा सा रिकवर हुआ, ओके अब सारा लॉस रिकवर कर लेते हैं ना, तो आधा हो गया तो फिर बाकी का भी कर लेते हैं। पता चला जितना भी लॉस रिकवर हुआ तो उससे डबल और हो गया। और ये करते करते अब साढ़े तीन बज चुका है, क्योंकि अब समय नहीं है, आप ऑर्डर मार नहीं सकते, इसलिए अब आप मारोगे ही नहीं, क्योंकि वो तो मार्केट तो ऑफ ही हो गया एनएससी की तरफ से। वरना अगर मार्केट चल रही होती ना तो आप अपना घर बेच करके भी यहाँ पर अपना लॉस रिकवर ही करते रहते और वही करते रहते। वो जो गैम्बलिंग का माइंडसेट होता है ना, इन्हीं सारी चीज़ों का तो ये बिग, बिग प्लेयर्स आपकी हमारी कमजोरी का फ़ायदा उठा रहे हैं। वो देख रहे हैं इसको तुरंत यहाँ पर लॉस हुआ है, ब्रेकआउट किया ना यहाँ पर। अब देखिए एक ग्रीन कैंडल देख करके हो सकता है बहुत से लोग निकल गए हों। वापस आप देख रहे हो कि अरे यहाँ पर तुमने बाइंग किया था, बाइंग के साथ में प्राइस फिर हमारा सीधे नीचे गिर गया, अब क्या करें, अच्छा चलो यहाँ से शॉर्ट कर देते हैं। जैसे आपने शॉर्ट किया प्राइस वापस ऊपर चला गया। पूरे दिन यही चल रहा है। आपके पास आपको कोई प्री डिफाइंड एरिया नहीं है, आपके पास आपके एंट्री के कन्फर्मेशन नहीं है, आपके पास आपके बाइंग के कन्फर्मेशन नहीं, आप हवा में कुछ भी कर रहे हो। और हम बातें कर रहे हैं बिग प्लेयर से बचने की, और आपको कैंडल्स रीड करना नहीं आ रहा है, आप कहाँ से कर लोगे? बिग प्लेयर्स वगैरह से सबसे बच जाओगे आप। लेकिन ये कोई नेगेटिव चीज़ें हम नहीं बोल रहे हैं, या हमारा ये बिल्कुल भी मकसद नहीं है आपको डाउन करने का, लेकिन एक मेंटल स्टेट होती है ना, अभी जिस मेंटल स्टेट में आप बैठे हुए हो आप बिग प्लेयर के बारे में सोच ही नहीं सकते, आप उससे बचोगे कैसे? आपको ऑर्डर लगाने की तमीज़ नहीं है, आप बिग प्लेयर से कहाँ से बचने की बात कर रहे हो? एक वीडियो, दो वीडियो, तीन वीडियो और स्मार्ट मनी ऐसे काम करती है और बिग प्लेयर ऐसे काम कर रहा है, उसकी तरह सोचो, ये सोचो। हम लोग बातें तो बड़ी बड़ी कर रहे हैं, हम जिस स्तर पर हैं क्या उस स्तर पर भी हम सही से काम कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं? आप कुछ नहीं करके भी, हम जाने दीजिए आपके बिग प्लेयर को और सबको जाने दीजिए, कुछ नहीं करके अगर आप रिस्क और मनी को मैनेज करके भी काम कर लेंगे ना, बहुत है आपके लिए।
जिस स्टेट पर आप हो वहाँ अगर इतना भी काम कर लेगा तो आपके लिए बहुत है। इसके बाद में फिर हम लोग देख लेंगे बिग प्लेयर और जो भी आप बड़े बड़े टर्म यूज़ कर रहे हो, F I I D I I, हम इसको देख लेंगे। लेकिन पहले छोटे ट्रेड्स तो एग्जीक्यूट करो, इक्विटीज़ में तो प्रॉफिट हो, प्राइस एक्शन पढ़ना तो आ जाए, प्राइस एक्शन सीखो तो पहले जिस स्तर पर है उस स्तर पर तो मास्टर हो जाओ ना। छोटे ट्रेड्स में तो प्रॉफिटेबल हो जाओ, करना नहीं आ रहा है ये, और बढ़ रहे हैं हम लोग फिर बड़े ट्रेड्स में, हम लोग गोल्ड में ट्रेड कर रहे हैं, हम लोग क्रिप्टो में ट्रेड कर रहे हैं, आता नहीं है कुछ लेकिन बस बोल दिया किसी ने, मन है बस कर रहे हैं। इक्विटी तो बेकार है, यहाँ पर क्या होता है, ये तो बच्चे करते हैं। आपको सीखना है ना, आपको प्राइस एक्शन सीखना है, इक्विटी ही आपको सिखाएगा। बाकी अदर सेगमेंट्स आपकी जेब में जो लास्ट में एक रुपये रह जाएगा ना वो भी निकाल लेंगे। इस चीज़ को आप अभी मान लोगे तो ठीक है, मार्केट जब अपनी तरह से समझाती ना तो बहुत बुरी कंडीशन बना देती है। अब और एग्जांपल देखो, इसके सारी लेवल्स हमने ड्रॉ कर दिए। अब यहाँ पर देखिए जैसे स्विंग आ रहा है, अब इस स्विंग का ब्रेकआउट हुआ, स्विंग का ब्रेकआउट है, हम लोग क्या करेंगे ना, यहाँ पर बाइंग हो रही है, यहाँ पर ब्रेकआउट हो गया एंड जैसे ही प्राइस ने ब्रेकआउट कर दिया बाई मत कर लेना, बाइंग मत करना। यहाँ पर आप देखो कि कोई भी बुलिश फॉर्मेशंस फॉर्म हो, इन बुलिश फॉर्मेशंस के ब्रेकआउट के बाद में आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, प्राइस को तब तक सस्टेन होने दो। शॉर्ट सेलिंग तो करनी नहीं है, या अगर शॉर्ट सेलिंग भी करनी है तो फिर आपको यहाँ पर बेरिश फॉर्मेशंस के बनने का वेट करना है। तो देखिए क्या हो रहा है, ग्रीन कैंडल बन रही है, प्राइस कहाँ पर पिन बार फॉर्म हो रहे हैं और हाई पर कोई मूवमेंट नहीं, बट जैसे ही हाई वॉल्यूम के साथ प्राइस आपका ब्रेकआउट मारेगा, अब यहाँ से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो और इसके बाद में फिर मूवमेंट्स मिलते हैं। आप और एग्जाम्पल्स ले लो, आपको बहुत सारे एग्जाम्पल मिलेंगे, बहुत सारे एग्जाम्पल मिल जाएंगे। अब ये है, ये हमने चलिए स्विंग मार्क कर लिया। स्विंग मार्क करने के बाद में एक ब्रेकआउट आया एंड ब्रेकआउट पर देखिए सीधे सीधे क्या हुआ, दो तीन कैंडल्स बड़ी बड़ी फॉर्म हो गई। यहाँ पर हमने क्या किया ना, एग्रेसिवली एंट्री ले ली, थोड़ी देर हम प्रॉफिट में आए और एक कैंडल ने सारा प्रॉफिट हमारा ले लिया और आप तुरंत निकल जाओगे यहाँ से, कोई नहीं बर्दाश्त कर पाएगा ये वाली बड़ी सी कैंडल। अब जैसे ही यहाँ पर आपके लॉसेज हुए, जैसे ही आपके स्टॉप लॉस यहाँ पर हिट हुए, यहाँ पर लिक्विडिटी मिल गई और अब देखिए मूवमेंट्स कैसे हो गए। कुछ थोड़ा बहुत क्लियर हो रहा है ना जो चीज़ हम समझाना चाह रहे हैं। मतलब कोई भी एक एरिया जिसके ब्रेकआउट का वेट कर रहे हो, जस्ट एक कैंडल के क्लोज हो जाने के बाद हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। प्राइस वहाँ पर मेरा सस्टेन हो रहा है और उन स्विंग्स का ब्रेकआउट जब होगा तब हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, ठीक है। इसके बाद में हम अपनी कोई फॉर्मेशंस देख ले रहे हैं और उन फॉर्मेशंस के फॉर्म हो जाने के बाद वेट करेंगे, उन फॉर्मेशंस के फॉर्म हो जाने के बाद अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। इन सारी चीज़ों से ये हो जाता है, हमें एक एश्योरेंस मिलता है कि प्राइस में अब प्रोबेबिलिटीज़ कम है हमारे अपोजिट डायरेक्शन में जाने की। और इस चीज़ को फिर से देखिए कि एक एरिया बना, ये वाला पॉइंट सपोर्ट्स, क्योंकि ये प्राइस एक्शन बहुत कॉमन है, सपोर्ट्स बन रहे हैं, ब्रेकआउट हो गया, आपने ट्रेड मार दिया और यहाँ से प्राइस फिर आपका सीधे अपसाइड की तरफ निकल गया। तो यहाँ पर क्या होगा ना, आप जो सबसे लेटेस्ट स्विंग होंगे इन स्विंग्स के पास से ही अपने ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। जैसे ही मार्केट ने री एंटर किया अपने एरिया के अंदर, अपने लेवल के अंदर, हम लोग यहाँ पर ट्रेड्स एग्जीक्यूट नहीं करते। अभी हमने जैसा बताया ना, ये बहुत डेंजरस होता है क्योंकि ये सपोर्ट है। आप सोचो कि प्राइस वापस से यहाँ पर टच हुआ है, हम लोग बाइंग कर ले, नहीं हो सकता है प्राइस यहाँ से वापस से नीचे गिर जाए। दूसरी चीज़ जो हमने बताई है, मस्ट है, याद रखिएगा, एक स्टॉक को लेकर के जो आपका व्यू है वो कभी चेंज नहीं होगा। अगर आप इंडसइंड बैंक को शॉर्ट करना चाह रहे हो और उस दिन अगर वो अपर सर्किट लगा रहे हो तो लगा लेने देना, बट बाइंग मत करना, वरना इससे क्या होगा ना, इंडसइंड बैंक को लेकर के जो भी स्टडी आपने की वो स्टडी वेस्ट। अगर आप ये देख रहे हो, हमने मान लीजिए ये देखा कि इंडिगो के अंदर आज एक रेड कैंडल फॉर्म होनी चाहिए, एक रेड कैंडल बननी चाहिए। अब अगर वो रेड कैंडल नहीं बनी, अगर वो रेड कैंडल नहीं बनी तो ठीक है ना, हमने ये रीडिंग की थी कि हमारी रीडिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पर रेड कैंडल बननी चाहिए थी, नहीं बनी, वो बाई हो गया। इससे हमारी रीडिंग गलत थोड़ी ना हो गई। अब हमने क्या कहा कि ये एक पॉइंट है, ये एक, ये एक एरिया है, जैसे 2621 अभी जो हम लोगों ने ड्रॉ किया था, यहाँ से इसके अंदर रिवर्सल आना चाहिए। तो देखिए क्या हुआ है, वहाँ पर आया कितनी बड़ी ये कैंडल, ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई। हो सकता है यहाँ से नहीं आता, ये प्राइस नीचे चला जाता, बट प्रोबेबिलिटी क्या थी हम लोगों के अकॉर्डिंग यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल बननी चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे ना, ग्रीन साइड के ही ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, मतलब बाइंग ही करेंगे। अपने कंफर्मेशन लो, ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, नीचे स्टॉप लॉस लगा दो, काम खत्म। हमारा इतना ही तो काम है। अब मार्केट ग्रीन बन रही है, हमारा व्यू शॉर्ट का है, तो हम अपने आप को जज नहीं करने लगेंगे कि हमें आता है या नहीं आता। हाँ, रीडिंग तो सही हो रही है ना। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, बिग प्लेयर्स के साथ ट्रेड करना है तो अब हम लोग इसमें देख रहे हैं कि सबसे पहला, सबसे पहला जो रूल आएगा, आप अर्ली मॉर्निंग ट्रेड नहीं करोगे, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग में ट्रैपिंग सबसे ज़्यादा होती है। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग में सबसे ज़्यादा ट्रेडर्स एक्टिव रहते हैं। उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है कि प्राइस ने लास्ट सेशन में अपनी क्लोजिंग दी है इस जगह पर, और रनिंग मार्केट में, मतलब आज जो मार्केट चल रही है वो ओपन हो गई इस जगह पर। इसने एक गैप अप ओपनिंग दिखाई। इन गैप अप ओपनिंग के साथ ही साथ इसने क्या देखा, जो रिटेल ट्रेडर है इन्होंने देखा कि 915 का हाई ब्रेक हो गया है एंड प्रीवियस डे का हाई भी मार्केट ने ब्रेक किया और एक बहुत बड़ा एक गैप अप दिखा दिया, या छोटा भी गैप अप, उसने एक गैप अप दिखा दिया। जैसे यहाँ से ब्रेकआउट होगा यहाँ से बाई कर लेता है एंड बाई के साथ ही साथ प्राइस जैसे ही बाई करोगे आप थोड़ी देर ये प्रॉफिट में दिखाएगा एंड वापस से नीचे की दिशा में गिर जाएगा। ऐसा एक और दो बार नहीं होता है, अधिकतर ऐसा होता है, ज़्यादातर ऐसा होता है। तो इसलिए कहा जाता है कि अर्ली मॉर्निंग ट्रेड्स आपको नहीं करने हैं। इसके थ्रू हमने क्या बताया कि मॉर्निंग में जितने भी हायर हाई आपके लगेंगे आप वहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे। अब एकदम सिंपल सी चीज़ है, मॉर्निंग में आप चाहे स्टॉक को ट्रेड करो चाहे डेरिवेटिव्स को ट्रेड करो, अगर आपको हायर हाईज किसी भी स्क्रिप्ट में दिखते हैं आप उस स्क्रिप्ट को ट्रेड नहीं करोगे मॉर्निंग में, वेट करोगे लगभग नाइन नाइन फोर्टी फाइव से पहले तो ट्रेड एग्जीक्यूट ना ही करो, क्योंकि उससे पहले बहुत ज़्यादा रश होता है।
बड़ी बड़ी कैंडल्स फॉर्म होती हैं, तो इस वजह से उस सेगमेंट को, उस टाइम को हमें अवॉइड करना चाहिए। हायर हाइज अगर आपको किसी भी स्क्रिप्ट में फॉर्म होते हुए दिखाई पड़े तो फिर आप ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे। अब हायर हाई पर ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करने का जो रीज़न है कि मान लीजिए किसी भी स्क्रिप्ट में आपके फॉर्मेशंस फॉर्म हो रही, लाइक हायर हाइज बन रही हैं, एंड यहाँ पर क्या होता है ना, एक जो रिट्रेसमेंट होता है लास्ट डे की हमारी क्लोजिंग यहाँ पर और नेक्स्ट जो हमारी ओपनिंग हो गई वो इस जगह पर हो गई है, एंड यहाँ से मार्केट आपकी अप में जा रही है एंड हायर हाइज लगते फॉर्म हो रहे हैं, हायर हाइज फॉर्म हो रहे हैं। प्राइस जैसे ही नीचे की दिशा में आएगी, क्योंकि बाइंग तो नहीं करनी मॉर्निंग में, आप बाइंग या सेलिंग कुछ नहीं करोगे, प्राइस के नीचे आने आने देने का वेट करो। और जो सबसे पहले स्विंग्स लग रहे हैं, जो सबसे पहले स्विंग्स लग रहे हैं, इन स्विंग्स को ब्रेक होने का वेट करोगे, आप तुरंत ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे, क्योंकि इसी जगह पर क्या होता है ना, जितनी भी लिक्विडिटी होती है, जो हम बार बार बात कर रहे हैं बिग प्लेयर्स बिग प्लेयर्स की, वो कभी भी यूं ही एक्टिव नहीं हो जाएगा, वो वेट करेगा जहां पर सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी होगी उस जगह पर वो एक्टिव होगा।
इन स्विंग्स।
या तो जो मॉर्निंग का सबसे पहला स्विंग होता है, ये पहले भी हम बता चुके हैं, मॉर्निंग का जो आपका सबसे पहला स्विंग है और जो सबसे पहला लो बन रहा है, स्विंग हाई और स्विंग लो, इसके नीचे जब प्राइस निकलेगा आप तभी अपने एंट्रीज के कन्फर्मेशन लोगे और ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। जस्ट जैसे 9:15 गई, या फिर हाँ ये डिपेंड करता है कि 9:15 की जो कैंडल बन रही है किस लेवल को ब्रेक करके फॉर्म हो रही है, लेकिन ऐसा भी हम लोग बहुत रेयर कंडीशन में करते हैं। एक चीज़ क्लियर हुई, मॉर्निंग के अर्ली मॉर्निंग के ट्रेड आपको एग्जीक्यूट, हायर हाई लग रहा होगा तो भी आप ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे। जो सबसे पहला स्विंग लगेगा मॉर्निंग में, आप उन स्विंग्स के ब्रेकआउट का वेट करोगे और तभी आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। इससे दो फायदे होंगे, एक तो आप ट्रैप से बचोगे, दूसरा स्मार्ट मनी के साथ में ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। जो बिग प्लेयर्स होंगे ना, उन बिग प्लेयर्स के साथ आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। अब जो सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है हमारा सपोर्ट और रेजिस्टेंस। हम किसी भी लेवल के ब्रेकआउट होने का वेट कर रहे हैं। अब जैसे ट्रायंगुलर एक्शन है, हमें ये रीड कर लेना होगा कि क्या जैसे हमें ब्रेकआउट पर ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो इस ब्रेकआउट से पहले कोई रेजिस्टेंस तो नहीं है, या अगर हमें शॉर्ट सेलिंग्स करनी है तो प्राइस का यहाँ कहीं पर ऐसा तो नहीं है कि सपोर्ट फॉर्म हुआ हो, सपोर्ट बना हो और हम लोग यहाँ से शॉर्ट करें और प्राइस वापस से इस जगह पर सपोर्ट। ये चीज़ समझ में आ रही है? किसी भी लेवल पर या किसी भी रेंज का जब हमारा ब्रेकआउट होता है तो उस ब्रेकआउट से थोड़ी ही दूरी पर अगर कोई आपका रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस इन द सेंस कि वहाँ पर अगर आपको टारगेट्स बुक करने हैं और आपका स्टॉप लॉस बड़ा आ रहा है अगर हम कंपेयर करेंगे अपने टारगेट से, तो वो ट्रेड क्या हम एग्जीक्यूट करेंगे? वो ट्रेड हम एग्जीक्यूट नहीं करते। कोई भी एरिया लाइक अब जैसे कि ये तो ट्रायंगुलर शेप बन गया, यहाँ से प्राइस आपका बाहर की तरफ निकल रहा है इस जगह पर और यहाँ पर आपका रेजिस्टेंस है, हमें ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करना, वरना क्या होता है कि इस जगह पर फिर हमें ट्रैप किया जाता है। आप यहाँ से बाई कर लो, बाई करने के बाद में प्राइस थोड़ी देर ऊपर की तरफ जाएगा और यहाँ पर ये जो ब्लॉक्स लगे होते हैं ना, इन ब्लॉक्स के पास में ह्यूज क्वांटिटी में शॉर्ट सेलिंग के ऑर्डर्स होते हैं और जैसे प्राइस आपका ये वाला एरिया टच करेगा, यहाँ से सीधे नीचे की तरफ मार्केट आती है। क्या होता है, हम ट्रैप होते हैं और यहाँ से बिग प्लेयर्स एक्टिव होते हैं। बचने का सिंपल सा एक तरीका होता है, जैसे ही प्राइस आपका यहाँ से ब्रेकआउट करे अप साइड की तरफ, आपको डायरेक्ट ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर देना है। अगर कोई रेजिस्टेंस पॉइंट है तो प्राइस को उस रेजिस्टेंस को ब्रेक करने दो, अदरवाइज क्या होगा ना कि प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा और वापस से नीचे की तरफ गिर जाएगा, क्योंकि आपको बाइंग करनी है, सेलिंग करनी, सेलिंग तो करनी नहीं ना, क्योंकि उस स्टॉक को, पर्टिकुलर स्टॉक को लेकर के आपका शॉर्ट साइड का व्यू है ही नहीं। तो अगर वो नीचे की तरफ गिर रहा है, गिर जाने दो। बाइंग करनी तो आप पर्टिकुलर उस रेजिस्टेंस के ब्रेक होने का वेट करो। जैसे ही ब्रेक हो, यहाँ पर आता है अब आपका असली काम, क्योंकि बाइंग तो सभी करें कि यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, हमें चलो बाइंग करनी है। यहाँ पर बाइंग से पहले आपको अपने कंफर्मेशंस लेने होंगे। आप पर्टिकुलर अपनी किसी फॉर्मेशन का वेट करोगे या फिर कोई एक पिन बार फॉर्म हो गई या कोई भी एक बुलिश फॉर्मेशन बन रही है, और जैसे ही उस बुलिश फॉर्मेशन का ब्रेकआउट अप साइड की तरफ हो रहा है, अब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो। यहाँ पर प्रोबेबिलिटीज़ बढ़ जाती हैं, आप फेक ब्रेकआउट से बचोगे, आप ट्रैप होने से बचोगे और हाई प्रोबेबिलिटीज़ के एक्शंस पर पहुंचोगे जहां पर एक्चुअली स्मार्ट मनी ट्रेड्स कर रहे हैं। इससे आपको मूवमेंट्स बड़े मिलेंगे, स्टॉप लॉस जाने के चांसेस कम होंगे, आपकी एक्यूरेसी बढ़ेगी। और ये सिर्फ ड्राइंग नहीं है कि हम आपको सिर्फ ड्राइंग करके बता रहे हैं, एक्चुअली ये मार्केट में वर्क करती है। आप इसके ऊपर प्रैक्टिस तो करो, आप जब ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा। दो तीन चार पाँच, पाँच ट्रेड में कुछ मिलने वाला नहीं है। आप कहो कि चलो ये ट्रेड है, पांच ट्रेड हम एग्जीक्यूट कर लेंगे, उसके ऊपर हम बैठ करके देख लेंगे, तो पांच ट्रेड्स में आपको इसकी रियलिटी पता चल जाएगी। ऐसा कुछ नहीं होगा। जितने ज़्यादा से ज़्यादा हो सके बैक टेस्ट करो। वैसे पर्सनली हमें ना तो बैक टेस्ट के ऊपर बिलीव है, ना ही डेड चार्ट्स के ऊपर ड्राइंग करके खुद को मज़ा दिलाने में बिलीव है कि देखो कितना अच्छा काम चल रहा है, क्या है क्या, क्या है क्या नहीं हो रहा है। आज कभी जब आप ट्रेड देखोगे ना तो लाइव मार्केट में जिस सिस्टम से हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया वो सिस्टम हमने आपको समझाया है, थोड़ी बहुत चीज़ें जो भी हम समझाएंगे उसको लेकर के। आप भी जब प्रैक्टिस करना ना तो लाइव मार्केट में उसे प्रैक्टिस करो। अभी G B P U S D T का चार्ट है, है ना, उसके ऊपर हम देखेंगे, या रनिंग मार्केट के जो क्रिप्टो के चार्ट्स है उसके ऊपर हम आपको एग्जांपल देंगे, आपको समझ में आएगा कि एक्चुअली चीज़ें लाइव मार्केट में वर्क कैसे करती हैं। अदरवाइज डेड चार्ट्स के ऊपर तो जिसको देखो वो सब डेड चार्ट ही, यहाँ पर ये एक एरिया है, ये आपका लेवल बन गया, अब इस लेवल पर ये आपका रेजिस्टेंस बना, रेजिस्टेंस बन जाने के बाद में जैसे ही प्राइस आपका ब्रेकआउट करेगा आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दोगे। बट एक्चुअली ये तो सब हो चुका है ना, हमें क्या फ़ायदा, ये तो कोई भी कर लेगा कि यहाँ पर आपको बाइंग करनी थी, यहाँ पर आप बाइंग कर लेते, यहाँ पर बाइंग करते तो आपको प्रॉफिट हो जाता, यहाँ से आप फिर एक हज़ार लॉट मार देते तो फिर आप करोड़पति बन जाती, ये तो कोई भी कर लेगा। रियल मार्केट में काम करना है ना, रनिंग मार्केट में प्रैक्टिस करो। डेड चार्ट्स का रनिंग मार्केट से कोई लेना देना नहीं होता, सारी चीज़ें वहाँ पहले ही हो चुकी हैं। थर्ड एंड सबसे लास्ट पॉइंट है ट्रेड विद द ट्रेंड.
जो स्टॉक ऑलरेडी क्या होते हैं?
यहाँ पर सबसे ज़्यादा चांसेस क्या होते हैं कि डाउन ट्रेंड मार्केट में जब मार्केट बुलिश साइन दिखाती है ना, बुलिश मूव दिखाती है, बहुत स्ट्रॉन्ग दिखाती है।
आपको लगेगा कि वॉल्यूम्स भी आ रही हैं, उसमें ब्रेकआउट्स भी अच्छे हो रहे हैं, बट प्राइस थोड़ी देर प्रॉफिट दिखाने के बाद में अगेन डाउन साइड की तरफ गिर जाती है ये। और ये वॉल्यूम्स आते हैं रीटेस्ट। प्राइस का कोई भी अगर अपना एक सपोर्ट एरिया है या कोई भी आपका एक रेजिस्टेंस पॉइंट है और प्राइस आपका रीटेस्ट करने के लिए डाउन साइड पर आ रहा है, तो यहाँ पर अक्सर आप देखोगे कि वॉल्यूम्स इंक्रीज हो जाते हैं। वॉल्यूम्स यहाँ पर आपको इंक्रीज होते हुए दिखाई पड़ेंगे, जिससे कि बहुत आसानी से हम लोग ये समझ सकते हैं कि प्राइस के मूवमेंट डाउन के हो रहे हैं, क्योंकि प्राइस तो नीचे की तरफ आ रही है और यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स भी आ रहे हैं। लेकिन इससे बचने का एक सिंपल तरीका है आपका प्री डिफाइंड एरिया, यानी कि सपोर्ट या रेजिस्टेंस, आपका पहले से डिसाइड किया हुआ अगर कोई भी एरिया है और वहाँ पर सपोर्ट पर वॉल्यूम्स आ रही हैं या फिर रेजिस्टेंस पर आपको स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स दिख रही हैं, मतलब कि अवेयर हो जाओ, वो ट्रेंड रिवर्सल का साइन होता है। तो कुछ नहीं, ट्रेड विद द ट्रेंड ये बहुत ज़्यादा कुछ मुश्किल नहीं है। एक बेसिक ट्रेंड आपको देख लेना है कि प्राइस का जो ट्रेंड है ये अप ट्रेंड है या डाउन ट्रेंड है। अप ट्रेंड में आप शॉर्ट सेलिंग नहीं करोगे और डाउन ट्रेंड में आप बाइंग नहीं करोगे, क्लियर। अब जब हम ये बोल रहे हैं कि आप बाइंग नहीं करोगे तो उसका मतलब ये नहीं कि आप शॉर्ट सेलिंग कर दोगे। बाइंग नहीं करना ये कंफर्म है। शॉर्ट सेलिंग हम कंफर्मेशन के बात करेंगे, या फिर हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है तो मतलब फिर हम बाइंग नहीं करेंगे, कंफर्मेशन लेंगे ऑन शॉर्ट सेलिंग। तीन चीज़ें हमने आपको बताई, इन तीनों चीज़ को सुन, अब देख, अब जब हम आपको ये सारी चीज़ें बता रहे हैं ना तो बहुत नॉर्मल लग रही होंगी। आप इसको प्रैक्टिस करो। एक एक कॉन्सेप्ट, जैसे ब्रेकआउट हो जाने के बाद जब आप मार्केट में भी देखोगे ना, चार्ट्स पर जब हम दिखाएंगे तो आपको दिखेगा कि एक्चुअली जो हमारे स्टॉप लॉसेस जा रहे हैं वो स्टॉप लॉस जाने की सबसे ज़्यादा जगह तो यही है भाई, यहीं पर तो सबसे ज़्यादा स्टॉप लॉस जाएंगे ना, और जहाँ पर सबसे ज़्यादा स्टॉप लॉस गए वहीं से एक बड़ा मूव आता है। और जिस भी जगह से बड़ा मूव आता है कहा जाता है कि उसी जगह पर आपके बिग प्लेयर्स, स्मार्ट मनी, जो भी F I Is, D I I सब वहीं से एक्टिव होते हैं। मतलब कि हमारी और आपकी लिक्विडिटी लेकर के ही उनके अंदर कोई बड़ा मूव आता है। तो बस ये समझ लो कि हम कहाँ पर गलत हो रहे हैं, कहाँ पर लिक्विडिटी जोन्स सबसे ज़्यादा फॉर्म हो रहे हैं, कहाँ पर हमारे बी ओ एस या चौक मॉडल्स फॉर्म हो रहे हैं। इनसे सबसे क्या है ना कि आप ट्रैप होने का वो प्लेस फाइंड कर पाओगे, जिस वजह से, क्योंकि अब आपको पता चल गया कि यहाँ से हम लोग ट्रैप हो सकते हैं, इस एक जगह से हम लोग ट्रैप हो सकते हैं, इस एक जगह से हम लोग ट्रैप हो सकते हैं, तो फिर यहाँ से आप लोग बचने की तरकीब फाइंड करोगे और ढूंढोगे तो आपको मिलेगा। अभी जैसा हमने बताया कि आप रुक जाओ, वेट करो, प्राइस का यहाँ पर सस्टेन होने देने का वेट करो, तुरंत शॉर्ट मत कर दो। बाइंग भी करना ना तो तुरंत बाइंग नहीं कर देना है। यहाँ पर देख लो कहाँ पर स्विंग्स लग रहे हैं, उन स्विंग्स का ब्रेकआउट हो जाने दो, अपने फॉर्मेशंस बनने दो, बुलिश फॉर्मेशन बनने दो। अगर आपको बाइंग करनी है तो बुलिश फॉर्मेशन बनने दो, या इस जगह पर आपको कोई शॉर्ट्स फॉर्मेशन बन, बननी है तो शॉर्ट्स फॉर्मेशन फॉर्म हो जाने दो, और जैसे ही मार्केट उन शॉर्ट्स का, सपोर्ट्स का ब्रेकआउट डाउन साइड की तरफ करे, आप ट्रेड मारो, ब्लॉकेज से आप बचोगे। अब यहाँ पर देखिए कैसे लिक्विडिटी से ट्रैप हुआ है। एक तरह से प्राइस ने डाउन मूव दिया, यहाँ से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है और एक ट्रेंड में गिर रहा है, बाकायदा एक अच्छे ट्रेंड में गिर रहा है, और प्राइस यहाँ पर एक सपोर्ट पर है, ठीक है। सपोर्ट लिया और मार्केट ने अप साइड का मूवमेंट दिखाया।
दिखा देने के बाद में आप देखोगे कि वॉल्यूम्स के साथ मार्केट अप साइड की तरफ ब्रेकआउट दिखा रही है, यहाँ तक ठीक है। बट जैसे ही मार्केट ने अप साइड के मूवमेंट दिखाया, यहाँ से वापस देखिए प्राइस रेंज के अंदर आ गया। यहाँ पर क्या होगा, क्योंकि प्राइस ने ब्रेकआउट कर दिया, आप यहाँ पर बाई कर लोगे एंड बाई करने के साथ ही साथ प्राइस यहाँ पर सस्टेन नहीं हुआ और ये वापस देखिए नीचे की तरफ गिर गया। 70 टू 80% ट्रेडर ऐसा होगा कि जो यहाँ पर एग्जिट मार, वो एग्जिट कर देगा, होल्ड नहीं करेगा वो। इस एक चीज़ से हम लोग कैसे बच सकते हैं, क्योंकि ये एक एग्जाम्पल नहीं, इस तरह के आपको हज़ारों एग्जाम्पल मिल जाएंगे। टाइम फ्रेम मैटर ही नहीं करता, आप 5 मिनट ले लो, 15 मिनट ले लो, कोई मैटर नहीं करेगा टाइम। ब्रेकआउट हुआ, आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, वापस से जैसे ही प्राइस आपका नीचे की तरफ आ गया, आपने क्वांटिटीज अपनी निकाल दी। अब क्या हुआ ना, आपको यहाँ से किया गया ट्रैप, ट्रैप के साथ ही साथ अब यहाँ से हम बोल सकते हैं कि जो बड़ा अमाउंट है वो इन्वेस्ट किया गया, एक बड़ा सौदा डाला गया, बड़ा ट्रेड किया गया। एंड यहाँ से देखिए कितने अच्छे कंफर्मेशंस आपको मिल रहे हैं बाइंग करने के। एक्चुअली जब यहाँ से मार्केट अप साइड की तरफ गई तो यहाँ पर जितने भी एग्रेसिव ट्रेडर्स होंगे वो सारे एक्टिव हुए थे और जितने भी समझदार होंगे वो रुके हैं। अच्छा, समझदार की जब हम बात ये बात आपसे कर रहे हैं तो इसका ये मतलब नहीं कि वो हमेशा सही ही होते हैं, कई बार वो भी गलत होते हैं। कई बार आप देखोगे कि प्राइस आपका ब्रेकआउट करा और यहाँ से सीधे ऊपर ही निकल जाएगा, वो नीचे की तरफ आएगा ही नहीं। तो ऐसे में <laughs> कि ये नहीं है कि आप देखो बहुत समझदार बन रहे तो बेवकूफ़ बन गए, कंफर्मेशंस के लिए वेट करते रहे और प्राइस अपसाइड की तरफ निकल गया। अब इसमें क्या होगा, नहीं होगा ना, हम सेक्रीफाइस करने को तैयार हैं, लेकिन कोई भी ट्रेड जब हम एग्जीक्यूट करेंगे तो उसको प्रॉपर डिसिप्लिन, प्रॉपर कंफर्मेशन के साथ में, ताकि जब मेरा स्टॉप लॉस जाए तो हम ये ना कहें कि यार ये चीज़ हम देख भी रहे थे, समझ भी रहे थे, उसके बावजूद भी हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। वरना ऐसे में फिर हमारे अंदर ग्रोथ नहीं होगी, हम बढ़ नहीं पाएंगे। हम क्या करेंगे एट द एंड कि हमें तो पता था स्टॉप लॉस चला जाएगा, फिर भी हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। लीजिए आप तो वहीं खड़े हो जहाँ पर थे। जैसे ही प्राइस देखिए आपका अप साइड की तरफ गया ना, यहाँ पर ट्रेड नहीं, बट प्राइस में देखिए कितना अच्छा एक इंगल्फिंग फॉर्म हुआ, एक रिट्रेसमेंट और इंगल्फिंग। आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, छोटा सा स्टॉप लॉस आएगा, बहुत ज़्यादा स्टॉप लॉस नहीं रखना, छोटा सा स्टॉप लॉस रखो, वन इस टू टू आपको हर हाल में मिलेगा। रीडिंग सही रही, वन इस टू टू मिलेगा, वन इस टू टू के बाद में one is to three, one is to four तक आपको टारगेट्स मिलेंगे। क्यों? क्योंकि स्टॉप लॉसेस छोटे होते हैं। इसके साथ ही साथ आगे की तरफ देखिए आप कई सारे एग्जाम्पल आपको देखेंगे। इसके पीछे आइए, जैसे यहाँ पर देखिए कुछ सपोर्ट्स आपको देखेंगे, ये सपोर्ट एरिया है। इस सपोर्ट के ब्रेक होने के बाद में देखिए क्या हुआ, सीधे सीधे शॉर्ट कर दोगे, लेकिन ये जो पहली ही हमारी ग्रीन कैंडल बनी है, पूरी मार्केट उसके अंदर ही फॉर्म हो रही है, कोई बड़ा मूवमेंट नहीं आ रहा है इसके अंदर। वापस देखिए प्राइस आपका अपसाइड की तरफ चला गया है ना, वापस से अपसाइड की तरफ चला गया। और फिर से क्या हुआ, आपकी रेंज के अंदर री एंटर किया मार्केट ने, बट फिर भी ये जो हमारी रेड वाली कैंडल जो सबसे पहले जिसने ब्रेकआउट दिखाया था ना, अभी भी उसके बाहर मार्केट नहीं निकली है। अगर थोड़ा सा भी आप समझदार हुए, आपने देखना सीख लिया, प्राइस एक्शन को समझ लिया, तो आप समझ जाओगे कि ये जो कैंडल है ये पूरी तरह से हमें ट्रैप कर, यहाँ पर लिक्विडिटीज़ उठाई जा रही हैं। ये जो पूरा जोन बन रहा है ना आपका, यहाँ पर आप जितनी बार होगा शॉर्ट करोगे। अच्छा, प्राइस ऊपर चला गया, वापस से नीचे की तरफ गिरेगा, आप शॉर्ट कर दोगे। आप इस ब्लैक वाली कैंडल को नहीं देख रहे हो क्योंकि जितना भी डिसीजन है ना इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे ही आएगा, और सिर्फ इस एक ब्लैक वाली कैंडल के नीचे मार्केट को निकलना नहीं है, यहाँ पर इसे सस्टेन करना होगा, रुकना होगा। और जैसे ही इस रेंज के नीचे मार्केट निकलेगी आप ट्रेड मार दो, देख लो आप वो अगर शॉर्ट हुआ ना तो एक बड़ा मूवमेंट दिखा देगा। और ये कहने के पीछे का हमारा रीज़न ये है कि देखिए प्राइस ने सारी की सारी लिक्विडिटीज़ यहाँ पर ग्रैब की और सीधे ऊपर की तरफ। क्या ज़रूरत थी इसको, ये यहाँ से भी तो अपसाइड की तरफ जा सकता था ना, ये नीचे की तरफ इसने दो बार ब्रेकआउट क्यों दिखाया हम लोगों को, क्या ज़रूरत थी नीचे की तरफ आने की? कि जो हम लोगों की तरह जो स्मॉल ट्रेडर्स हैं ना, जो कम क्वांटिटी के साथ में कम पैसे के साथ में ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, इनकी संख्या ज़्यादा है। तो यहाँ पर क्या हुआ ना, लिक्विडिटीज़ उठाई गई, ये पूरा लिक्विडिटी जोन बन गया। और ये सब हो जाने के बाद में देखिए प्राइस ने जितने भी स्विंग्स थे वो सारे के सारे ब्रेक करते हुए मार्केट सीधे ऊपर की तरफ चला गया। तो अभी जो फर्स्ट एग्जाम्पल हमने आपको दिखाया था कि ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट हो जाने के बाद में जो आपके स्विंग्स फॉर्म हो रहे हैं, ये वाले जो स्विंग बन रहे हैं, अब ऐसा नहीं है कि प्राइस जैसे ही नीचे की तरफ आया और ये अप में गया आप यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, ऐसा नहीं करना है। जो ब्रेकआउट होने से पहले आपका स्विंग बना होगा ना, इस स्विंग के बाद में ही हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करने हैं रिट्रेसमेंट पर। ऐसा भी नहीं कि डायरेक्ट ट्रेड एग्जीक्यूट हो गया, रिट्रेसमेंट होगा, यहाँ पर हम अपने एंट्रीज के कंफर्मेशन लेंगे एंड then trade execute होगा। समझ में आ रहा है ना, ये ट्रैपिंग होती है। आप ट्रैप को समझ ले गए, अगर अगर आप ट्रैप को समझ ले गए तो ये समझ लो आप 90% स्मार्ट मनी को समझ ले गए, क्योंकि उनका जो पूरा धंधा चलता है हम लोगों को, हम लोगों की जो लिक्विडिटी होती है, हम लोगों को ट्रैप करके ही इस चीज़ को समझो कि वो पॉइंट ऑफ एक्शन कौन से बन रहे हैं, हमें कहाँ पर अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने हैं। और आगे की तरफ आओ आप, यहाँ पर देखिए प्रॉपर एक अप ट्रेंड है, मार्केट में पूरा भी एक अप ट्रेंड चल रहा है, है ना। बट कहीं पर भी आपको ब्रेकआउट दिखा और वो ब्रेकआउट अगर हाई वॉल्यूम के साथ में आया तो मतलब कि वो फिर ट्रैप है, क्योंकि हम क्या समझेंगे कि प्राइस ने हमारी ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया है नीचे की तरफ, वॉल्यूम के साथ ब्रेक किया है, हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं ना, शॉर्ट नहीं होगा। प्राइस में यहाँ पर आपको देखेगा कि एक ब्रेकआउट हुआ, सिर्फ एक कैंडल फॉर्म हुई, प्राइस सीधे अपने जितने भी स्विंग्स थे उनको ब्रेक करके मार्केट डायरेक्ट अपसाइड की तरफ चली गई। यहाँ से जितनी बार जाएगा, क्योंकि अप ट्रेंड में हमें शॉर्ट सेलिंग करनी ही नहीं है, और जितनी बार हमें कंफर्मेशंस मिलेगी हम बाई साइड में ही जाएंगे। यहाँ पर इस चीज़ को याद रखिएगा। देखिए वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं ना, यही फ़र्क होता है लाइव मार्केट में ट्रेड एग्जांपल देने में और डेड चार्ट्स के ऊपर एग्जांपल देने में। यहाँ पर तो काम हो गया सारा, आप कोई भी चार्ट ले लो, हम डेड चार्ट उठाते हैं, जैसे आईसीआईसीआई बैंक है। अब यहाँ पर तो सारा काम हो गया, हम आपको क्या ही बता देंगे, लेकिन समझने वाली चीज़ हम समझ सकते हैं। ऐसा नहीं कि डेड चार्ट्स के ऊपर प्रैक्टिस ही बंद हो गई, वो चीज़ करनी, लेकिन आपको जो बड़ा फ़ायदा होगा, जो जिससे आप कुछ सीखोगे तो फिर वो रनिंग मार्केट, रनिंग मार्केट में प्रैक्टिस करने से ही आप सीखोगे। अब यहाँ पर जैसे हो गया, हम बोल रहे हैं ना कि एक सपोर्ट, सपोर्ट का ब्रेकआउट, हुआ ना, फेल हो गया, वापस देखिए प्राइस हमारा सीधे अपसाइड की तरफ चला गया। बाइंग नहीं कर लेंगे जब तक ये स्विंग नहीं जाएगा हमारे, जब तक ये स्विंग नहीं टूटेगा तब तक हम बाइंग नहीं करेंगे। आईसीआईसीआई बैंक अगर कल ये वाला स्विंग गया तो आपको मार्केट अपसाइड की तरफ दिखेगी, जाएगा ये अपसाइड की तरफ अगर इसने ये वाला अपना स्विंग तोड़ दिया। वरना मॉर्निंग के जो फर्स्ट स्विंग्स फॉर्म होते हैं ना, इनका ज़रूर से ज़रूर आप वेट करो। यहाँ पर इनको भी देखना ज़रूरी होता है। ये देख रहे हैं ना, इस चार्ट को देखिए और इसको समझते रहिए क्या हो रहा है। देखिए वॉल्यूम्स आ रही हैं, हम तुरंत ये अब ब्रेकआउट हो रहा है ना, अभी नीचे ही चला जाएगा। ये सभी लोग देख रहे हैं कि प्राइस हमारे नीचे जाएगा, रुक जाओ, मत करो। अगर इसको नीचे जाना है ना, वेट करो, इस एक जगह पर प्रॉपर आप वेट करो। ये इसके सपोर्ट पॉइंट्स हैं, इस सपोर्ट तक आने का प्राइस को वेट करो आप। अगर प्राइस ने ये वाला हमारा सपोर्ट तोड़ दिया एंड सपोर्ट के नीचे कंफर्मेशन दिए शॉर्ट के, तो ये नीचे गिरेगा, अदरवाइज यहाँ से आपको ट्रैप करके ये ऊपर निकल जाएगा। और यही होगा, यही होता है, हर बार यही होता है। तो डायरेक्ट एंट्री नहीं बना लेनी है। अभी नीचे जा रहे हैं ना, वेट करो, कंफर्मेशन लो, आपके लेवल के नीचे प्राइस सस्टेन होगा, उसके बाद ही आपको कुछ करना है, ठीक है ना। इसको देखते रहिए। अब गैप अप और गैप डाउन को समझिए। हम इसके लिए जो एग्जांपल लेंगे आपके निफ्टी का लेंगे। एक हम लोग सिंपल एक ट्रेंड अगर हम ड्रॉ कर दें यहाँ से लेकर के, ये हो गया ना, एक हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर ली। अब इस ट्रेंड लाइन के बाद में प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया, यहाँ पर देखिए ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के बाद में प्राइस ने एक गैप अप दिखा दिया। अभी हमने क्या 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 कहा था आपसे कि मॉर्निंग में आपको डायरेक्ट, ये ये रूल है इसका, मॉर्निंग में डायरेक्ट ट्रेड एग्जीक्यूट मत कर दिया करो। जो स्विंग्स फॉर्म हो रहे हैं उन स्विंग्स को बन जाने दो, मॉर्निंग के जो स्विंग्स लग रहे हैं, एंड इन स्विंग्स के बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट करो। यहाँ पर देखिए क्या हुआ कि प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दिखाई, गैप अप के बाद में प्राइस ने डायरेक्ट लो तोड़ दिया, डायरेक्ट लो तोड़ दिया और सीधे नीचे की तरफ आ गई मार्केट। यहाँ पर कितने लोगों ने शॉर्ट नहीं किया होगा, और ये वाला जो गैप है ना, इसको मार्केट फुलफिल करेगी ऐसा समझ करके ही शॉर्ट किया होगा। बट क्या हुआ ना, हमारी और आपकी कमज़ोरी का फ़ायदा उठाया गया। यहाँ पर कितने लोगों ने शॉर्ट किया होगा एंड वापस से मार्केट देखिए क्या किया, अपनी रेंज के ऊपर यहाँ पर गई, सीधे अपसाइड की तरफ निकल गई। आप इसको पढ़ो, इसको समझो। अगर आपने इसको रीड करना सीख लिया तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व हो जाएंगी, आप ट्रैप से बच जाओगे। स्मार्ट मनी का जो कॉन्सेप्ट है ना उसको समझ लोगे। स्मार्ट मनी का कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा नहीं कि दस पाँच मिनट के वीडियो में क्लियर हो जाएगा, बहुत समय जाता है उसमें, और किसी के बताने या समझाने से आप नहीं समझोगे जब तक तो खुद आप उसके ऊपर प्रैक्टिस नहीं करोगे, है ना। तो डायरेक्ट मॉर्निंग में जैसे ही मार्केट खोले उसके ऊपर डायरेक्ट स्विंग्स लग रहे हैं, इनको लगने दो। ये हाई लगा, ये हमारा एक लो लगा, अगेन ये हाई लगा, अगेन ये लो, और प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया। ठीक है, मॉर्निंग के स्विंग्स कौन से हमारे, इसको देखिए। मॉर्निंग के स्विंग्स लाइक सबसे पहला जो मेरा स्विंग लगा वो ये वाला था। चलिए हमने इसको मार्क कर लिया। अभी हमने क्या बताया कि ये वाला स्विंग हमारा नीचे की तरफ टूटा है, क्लियर ना। अब यहाँ से हम डायरेक्ट ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर देंगे, हमें क्या चाहिए होगा, प्राइस इस जगह पर सस्टेन हो, यहाँ पर, और जब हमारा ये लो टूटेगा ना तब हम अपना ट्रेड एग्जीक्यूट, या फिर इस जगह पर हम कोई भी बेरिश फॉर्मेशन बनने का वेट करेंगे और जैसे ही प्राइस हमारा उस बेरिश फॉर्मेशन का ब्रेकआउट करेगा नीचे की तरफ, तब हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। इन दोनों में से देखिए कोई काम नहीं हुआ। जैसे प्राइस हमारा इस वाले स्विंग के ऊपर निकलता है, अब हम यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, अपने कंफर्मेशन लो ट्रेड एग्जीक्यूट करो। इसके बाद फिर आपको लगेगा कि जो मूवमेंट्स हो रहे हैं वो लिक्विड मूवमेंट्स हैं, वो बड़े मूवमेंट्स हैं। फिर हम लोग ये छोटे-छोटे मूवमेंट्स के चक्कर में नहीं पड़ेंगे, क्योंकि रीडिंग करके काम करें, ऐसे ही नहीं कि बस ये, अ, ब्लैक कैंडल बन गई इसके नीचे हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया। यहाँ पर देखिए ये पिन बार बना, अब 9:15 के नीचे देखिए कितनी सिंपल सी चीज़ है, 9:15 के नीचे ये पिन बार बनी है और इस पिन बार के ऊपर ये ग्रीन कैंडल बन गई। अब बाइंग का सेटअप क्या है ना, इस ग्रीन वाली कैंडल के ऊपर प्राइस हमारा निकलेगा, बाई हो जाएगा। लेकिन कितने ही लोग जो इम्पेशेंट लोग होंगे इस पिन बार के ऊपर बाई कर लेंगे। कह सकते हैं ना कि इस ग्रीन वाली कैंडल को अगर आपने पकड़ लिया तो आप एक ट्रैप से बच गए, वरना जैसे ही प्राइस इस पिन बार के ऊपर निकला कितने लोगों ने यहाँ पर कॉल को बाई किया होगा, गए ना, सबका स्टॉप लॉस गया नीचे की तरफ, फिर से बाइंग, फिर सेलिंग, स्टॉप लॉस गए। ये जो आपका स्विंग बन रहा है, ये वाला स्विंग बन रहा है, यहाँ पर अपने कंफर्मेशन लो, ट्रेड एग्जीक्यूट करो। आप देखो आपके ट्रेड्स में एक्यूरेसी इंक्रीज होगी, एक्यूरेसी बढ़ेगी आपकी। और आगे की तरफ आओ आप, जैसे यहाँ पर देखिए गैप अप हुआ and gap up, gap up के बाद में वेट करो, स्विंग्स का वेट करो, डायरेक्ट ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हो जाएगा कि ब्लैक कैंडल बनी उसके नीचे हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। यहाँ पर क्या हुआ, प्राइस ने गैप अप किया और जैसे ही 9:15 प्लस हमारा जो मॉर्निंग का सबसे पहले जो स्विंग था वो टूटा अप साइड की तरफ, ये स्विंग बना और ये स्विंग हाई बना, ब्रेक हुआ। अब आप यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करो, कंडीशन में क्या होगा, या फिर और भी लोअर टाइम फ्रेम पर हम लोग जाएंगे तो हो सकता है यहाँ से फिर हम लोग क्या करें ना, कॉल्स को बाई करें। अब हम यहाँ पर अपने प्रॉफिट्स को बुक कर सकते हैं। तो ऐसे आपको कई एग्जाम्पल मिलेंगे। और आप पीछे की तरफ आओ, जैसे कि ये देखिए साइड ड्राइंग भी हम रिमूव कर दें। प्राइस ने क्या किया, एक गैप डाउन ओपनिंग दिखाई, गैप डाउन हुआ। अब ब्लैक ब्लैक ब्लैक, हमने क्या कहा, मॉर्निंग में जो भी मूवमेंट होगा आप ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे। कोई भी मूवमेंट होगा मॉर्निंग के जितने भी स्पार्क वाले मूवमेंट्स होते हैं इस पर ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया जाता। बहुत ज़्यादा चांस है आप ट्रैप हो जाओगे और आप बहुत बड़ा लॉस करो। तो देखिए प्राइस हमारे नीचे गिरा, गिरने दो, स्विंग्स के फॉर्म होने का वेट करो, हाई और ये बना आपका स्विंग, यहाँ तक तो रुक सकते हैं ना, और ये बना हमारा सेकंड स्विंग, ये बन गया, ये फर्स्ट और ये सेकंड। ठीक है, अब हम देखेंगे कि प्राइस क्या कर रहा है। अगर इस वाले स्विंग के नीचे ब्रेकआउट दिखा रहा है हमको, ये जो फर्स्ट वाला स्विंग है इसके नीचे अगर ब्रेकआउट दिखा रहा है और कंफर्मेशन दे रहा है हमें शॉर्ट की, तो हम शॉर्ट कर लेंगे। अदरवाइज ये वाला जो मेरा स्विंग है इसके ऊपर अगर हमें बाइंग के कंफर्मेशंस मिले तो फिर हम बाइंग करेंगे। अगर प्राइस इस वाले लेवल के नीचे आपको कंफर्मेशंस दिखा रहा है शॉर्ट के तो ही मार्केट शॉर्ट होगी, और अगर इसके ऊपर गया, जब तक प्राइस आपका इस रेड वाली कैंडल के ऊपर ये स्ट्रॉन्ग ही है, ये गिरेगा नहीं, जब तक ये स्विंग आपका प्रोटेक्टेड है, प्राइस आपका नेगेटिव नहीं होगा। आप यहाँ से क्या क्या करोगे, कन्फर्मेशंस लोगे एंड ये जो ये फिर काफ़ी लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के बहुत माइन्यूट सी चीज़ें इसको कि हम लोग देखते हैं, कैंडल का हाई लेना है या कैंडल का लो लेना है, ये चीज़ हटा दीजिए, इसको अभी हम नहीं देख रहे हैं तो इंक्रीज़ कर दो। लेकिन जब तक प्राइस अपनी इस ब्लैक वाली कैंडल का लो नहीं तोड़ेगी तब तक ये नीचे गिरने वाली नहीं है। हो सकता है यही आपका सपोर्ट भी बने। ये देखिए, ये देखिए कितना अच्छा सपोर्ट बना नेक्स्ट सेशन के लिए स्विंग्स। तो जो भी कन्फर्मेशंस आपको उठाने हैं सारे के सारे कन्फर्मेशंस आप इस जगह से लोगे, रैंडमली ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं होंगे। आई होप कि आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। और इस चीज़ को याद रखिएगा कि जब हम बात करते हैं बिग प्लेयर्स की तो इनबिल्ट है उसके अंदर कि कैसे हम लोग स्मार्ट मनी के थ्रू काम करेंगे। Smart money in the sense कि उस बिग प्लेयर के साथ हम कैसे काम करेंगे, मतलब कि हमें ट्रैप से बचना होगा, ट्रैप्स को समझना होगा, फोकस्ड होकर के काम करना होगा। कोई भी आप अपना एक सिस्टम बनाओ, कोई स्ट्रेटजी बनाओ तो फोकस्ड होकर के उसके ऊपर काम करो। अभी जैसे हम लोगों ने क्या देखा था, ओ पी ओ सी टी का चार्ट देखा था, देखिए हमने कहा था ना कि ये एक तरह का ट्रैप है। कितने ही लोगों ने यहाँ पर शॉर्ट, अगर कोई भी चार्ट देख रहा है तो एक ट्रेंड लाइन ब्रेक हो रही है ना, वो तो यहाँ पर शॉर्ट कर देगा, वॉल्यूम्स भी आ रही हैं, लेकिन हुआ क्या एट द एंड प्राइस ऊपर चला गया, ये स्विंग चला जाएगा ना, तो जो हमने बोला जो टारगेट है आपका 1.340 यहाँ तक ही पहुँचेगा। और जब तक प्राइस आपका इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे नहीं आ रहा ना, ये स्ट्रॉन्ग ही है। जैसा कि हमने यहाँ पर बताया कि जब तक प्राइस आपका इस स्विंग के नीचे नहीं गया ना, ये स्ट्रॉन्ग ही है, ये नहीं गिरेगा नीचे। कंफर्मेशंस लेने हैं, आप किसी भी एक पॉइंट से अपने कंफर्मेशंस लो और ट्रेड्स एग्जीक्यूट करो। वन इस टू टू लेना है टारगेट, वन इस टू थ्री लेना है, ये डिपेंड करेगा। हो गया पूरी मार्केट उस दिन साइडवे है। और आप एग्जाम्पल ले लो, आप जितने चाहो उतने एग्जाम्पल ले लो, आपको अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स मिलेंगे। और इस एक्सरसाइज का यूज़ आप लाइव मार्केट में कर सकते हो, इसके बेनिफिट्स उठा सकते हो। तो हमारे इस वीडियो से, इस मेहनत से अगर किसी हमारे एक व्यूअर का भी व्यू चेंज होता है या वो अगर कुछ सीखता है तो पूरा हमारी मेहनत सफल होगी, हम ऐसा मान करके चलेंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिएगा and thanks, we will meet again.